स्वागत है आपका गैजट C60 हिंदी पे नमश्कार मित्रों मैं हूँ आपका दोस्त आयतना अच्छा और Motorola की जो E-Series रही है वो हमेशा से भाई फेमस रही है बजट सेग्मेंट के लिए बजट सेग्मेंट में 10,000 रुपे से नीचे हमेशा वो E-Series में फोर्स लाते रहे हैं और इसमें उनका लेटेस्ट एडिशन है वीडियो को लाइक कीजिए जड़ाव नोटिफिकेशन बेल को भी बजा दीजिए और हम वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्ता सबसे पहले तो भही आप प्राइसिंग को साइड में करते हैं जो मोटरोलर का E-40 है वो सिर्फ आता है एक स्टोरेज वेरिट में 4GB RAM, 64GB स्टोरेज, 9,499 रुपे की प्राइसिंग आपको यहां पर दो कलर चॉइसिस मिलते हैं कार्बन ग्रे और पिंक ले अब आईए बात करते हैं जरा डिजाइन और डिस्पली के बारे में और जो बटन की पोजीशिनिंग है भाई वो ठीक नहीं है और सारे ही बटन एकदम राइट पे दे रखे हैं जिसकी वीज़े से थोड़ा बहुत क्लटर्ड सा लग रहा था यह जो पार बटन है वो मिडल में दे रखा है जिसको पहुँचना असान है वोल्यूम बटन और डेडिकेटेड बटन जो गूगल एसिस्टेंट का है वो सीधे उसके उपर ही दे रखे हैं इतने सारे बटन राइट पर ही दे रखे है कि कई बार सही बटन को ढूणना थोड़ा सा गैस करने वाली बात हो जाती है टॉप पे इस पर 3.5 mm हेडफोन जैक दे रखा और स्कैनर भी दे रखा है इन लोगों ने पीछे ही मोटरोला के बैट्विंग लोगों के साथ ये फून जो है 198 ग्राम्स वे करता है और भाई साब अगर जादा देल तक आप इस फोन को चला रहे है तो आपको ये बात जरूर महसूस होगी इस पर बड़ी 6.5 इंच की LCD पैनल जो डिस्प्लियो बढ़िया है उस पर डिसंट व्यूइंग अंगल से और ब्राइटेस भी सही थी इंडोर्स में मोटरोला ये 40 में सिंगल बॉटम फाइरिंग स्पीकर दे रहे है जो की हाई वोल्यूम पे थोड़ा सा एक्दम तीखा सा सुनाई देता है इस पर अगर हम देर तक वीडियो देख रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि जो फोन का लोवर हाफ हो जादा गरम हो रहा था ऐसे यूसेज के बाद तो ये एक बात आपको पता होनी चाहिए आई अब ज़रा बात करते हैं इसके स्पेसिकेशन के बारे में और यू आई के बारे में तो जो मो मोटो ई-40 जो है ये आई-पी-52 सर्टिफिकेशन के साथ आता है तो कुछ देर तक ये छीटों को जेल सकता है यानि कि आप इसको लेके बारिश में जरूर निकल सकते है पर भाई आप पूल में बढ़ डालिएगा इसको जो मोटो ई-40 है ये चलता है एंडूड 11 के साथ मो चोटी-मोटी चीज़े जो कि आपके आम दिंचरिया में जो यूसेज है उसको बढ़िया कर देती है और मोटो एक्स कस्टमाइजेशन से वह भी यहां पर आपको देखने को मिलते हैं और इसी के अलावा मोटो ने त्री बटन नैविगेशन लियाउट को बाई डिफॉल् अगर हम बात करें परफॉर्मेंस की तो मोटो एक उसेज को जेल सकता है तो अगर आप अपने फोन को जातर वाट्साप और चला रहे हैं फोन कॉल्स के लिए चला रहे हैं और चैशूल गेमिंग के लिए चला रहे हैं तो फोन यह सब कुछ हैंडल कर पाएगा बिना किसी दिक्कत के मल्टी टास्किंग वगेरा करना भी कोई जादा मुश्किल काम नहीं था आप अराम से हो रहा था जो अगर आप कम अप्स पे मल्टी टास्किंग कर रहे हैं तब हमने आपे खेला बैटल ग्राउंस मुबाइल इंडिया मोटो ए-40 पे और नॉर्मल से जादा समय लगा उसको डोड होने में पर रन होने पे वो डिफॉल्ट करना था एक्ष्टी ग्राफिक्स और हाई फ्रेम रिट सेटिंग पे गेम जो था वो प्लेवल था बिना किसी स्टटर वगेरा के हमने चपीस मिनट इस पे खेला और देखा कि साथ परसेंट बैटरी ड्रॉप जैसे कि हमने इनके प्रीवियस मॉडल्स पे देखा था बर जो फीचर से हों काफिया तक लिम्टेड है क्योंकि बजेट फोन है जो मोटो एफटी हो काफिया तक बढ़िया था और फोकस कर पा रहा था प्यार से पर कई बार ऐसा हो था जब इसको थोड़ा सा जादा टाइ देटेल नहीं आ दी थी और थोड़ा बहुत ग्रेन भी दिखाई दे रहा था उन रीजिंस में जहां पर अंदकार जादा था क्लोस अफ शॉट्स में काफिया बढ़िया डिटेल थी और जो फोन था आराम से सेपरेशन कर पा रहा था सब्जेक्ट और बैक्राउंड के बी मैक्रो शॉट्स जो थे वो ठीक ठाक थे पर उतने जाथा शार्प नहीं थे और ऐसा लगा कि अगर ये लोग अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दे देते मैक्रो कैमरा सेंसर देने के बजाए तो शायद जादा मज़ा आता पर मेबी ये संभव नहीं था इस बज़ेट सेग और वो थोड़ा बहुत मदद जरूर करता है शापनेस बढ़ाने में और लाइट जादा कैप्चर करने में डाक सीन्स पे जो शेल्फीज हमने डे लाइट मेली वो काफियत तक सही थी पर जो लो लाइट मेली गई सेल्फी थी वो इत्तम फ्लाट सी लग रही थी सेल्फी में काफियत बढ़िया है डेटेक्शन था पर आराम से एक दो सेकेंड लग रहा था एक फोटो कैप्चर करने में वीडियो रिकॉर्डिंग मैक्स 1080p तक जाती है प्राइमरी कैमरा पर और सेल्फी कैमरा पर भी और इस फोन में किसी भी प्रकार का स्टेबिलाइजेशन नह काम से डेड़ दिन से उपर की उसेज मिल रही थी हमारी टीम को टेस्टिंग में जो मोटर एफॉर्टी में बड़ी 5000 एमेच की बैटरी है वो 15 गंटे 7 मिनिट चली थी हमारे HD वीडियो लूप टेस्ट में बैटरी लाइफ काफी हा तक बढ़िया है चार्जिंग थोड़ी उसी 10 वाट के चार्जर से तो ये थोड़ी सी दुखत बात है जो मोटो एफॉर्टी हो काफी अदर बढ़िया हार्डवेर देता है एक कैश्वल यूजर के लिए अपने प्राइस पॉइंट पर बड़े आप्स और गेम्स को काफी टाइम लग रहा था इस पर लोड़ होन है तो भाइस साब मोटो एफॉर्टी आपके लिए बहुत ही बड़िया फोन रहेगा अन्य था मार्केट में अन्य आप्शेंस हैं प्लेंटी फिश इन दिस सी और मार्केट में आपको भी वील्मी नार्जो सीरीज में भी बजट सेग्मेंट में डिवाइस मिल जाएंगे या फिर जो रीसेंट नी हमने इन्फिनिक्स का हॉट 11S रिव्यू किया था वो भी इसी प्रैस सेग्मेंट में उपलब्ध है जिसकी तरफ आप अपनी दृष्टी घुमा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही आपके वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट झाल